नमस्कार, मैं अभिराज और आप देख रहे हैं VK News. पश्चिम बंगाल में अगले साल चुनाव होने वाले हैं, लेकिन अभी से ही बंगाल में राजनीति गरमाई हुई है। ममता सरकार लगातार बीजेपी पर हमलावर हो रही है। बंगाल के सत्तारूढ़ पार्टी तृणमूल कांग्रेस पर अक्सर ये इल्जाम लगते रहते हैं कि ममता अपने पद का गलत इस्तेमाल करते हुए बंगाल में रावण राज चला रही है। ये सिर्फ इल्जामात नहीं बल्कि इसके सबूत भी सामने आते रहते हैं। कभी ममता सरकार बीजेपी कार्यकर्ताओं पर पत्थर बरसाती है तो कभी उनकी रैलियों पर बम विस्फोट करवाती है। और सबसे गंभीर बात तो यह है कि ममता की इन कुरीतियों में कानून और जनता की हिफाजत करने वाला पुलिस प्रशासन भी उनकी मदद करता है। तो वहीं एक और खबर सामने आई है जिसमें हिटलर दीदी का असली चेहरा एक बार फिर से लोगों के सामने आ गया है। बता दें कि पश्चिम बंगाल में टीएमसी के समर्थकों की हिंसक वारदात सामने आई है, जिसमें भारतीय जनता पार्टी के अध्यक्ष जेपी नड्डा के पश्चिम बंगाल के दौरे का आज दूसरा दिन है। वह मुख्यमंत्री ममता बनर्जी के भतीजे और सांसद अभिषेक बनर्जी के संसदीय क्षेत्र डायमंड हार्बर जा रहे थे। बीजेपी ने आरोप लगाया है कि नड्डा के काफिले पर तृणमूल कांग्रेस के गुंडों ने हमला कर दिया, जिसमें कई गाड़ियां टूट गई। तो चलिए अब आपको बताते हैं कि पूरा मामला क्या है। बीजेपी अध्यक्ष जेपी नड्डा के पश्चिम बंगाल के दूसरा दिन था आज। वह मुख्यमंत्री ममता बनर्जी के भतीजे और सांसद अभिषेक बनर्जी के संसदीय क्षेत्र डायमंड हार्बर जा रहे थे। बीजेपी ने आरोप लगाया कि जेपी नड्डा और कैलाश विजयवर्गीय के काफिले पर तृणमूल कांग्रेस के कार्यकर्ताओं ने हमला किया। वहीं दक्षिण चौबीस परगना में टीएमसी और बीजेपी कार्यकर्ताओं के बीच झड़प भी हुई। बीजेपी के प्रदेश अध्यक्ष दिलीप घोष का आरोप लगाया गया है कि टीएमसी कार्यकर्ताओं ने बीजेपी अध्यक्ष जेपी नड्डा का काफिला रोकने की कोशिश की। इस दौरान टीएमसी कार्यकर्ताओं ने पत्थरबाजी भी की। सुरक्षा एजेंसियों ने जेपी नड्डा के काफिले को सुरक्षित बाहर निकाला और उसके बाद दक्षिण चौबीस परगना में बीजेपी अध्यक्ष जेपी नड्डा ने कहा कि हमारे काफिले में एक कार ऐसी नहीं बची जिस पर हमला नहीं हुआ हो। मैं इसलिए बच गया क्योंकि मैं बुलेट प्रूफ कार के अंदर था। इसी के साथ जेपी नड्डा ने कहा कि पश्चिम बंगाल की इस अराजकता को खत्म करना होगा। तो वहीं कैलाश विजयवर्गीय और मुकुल रॉय के बारे में बताते हुए उन्होंने कहा कि इस वारदात में वो गंभीर रूप से घायल हुए हैं। तो वहीं इससे पहले बीजेपी ने दावा किया था कि टीएमसी ने बीजेपी के राष्ट्रीय अध्यक्ष जेपी नड्डा के दौरे में कुछ घंटे पहले ही बीजेपी नगर अध्यक्ष सुरजीत हल्दर पर हमला किया था। दरअसल हम आपको बता दें कि बीजेपी नगर अध्यक्ष सुरजीत हल्दर का कहना है कि हम जेपी नड्डा की यात्रा से पहले झंडे और बैनर लगा रहे थे, तभी सौ से अधिक टीएमसी कार्यकर्ताओं के एक समूह ने हम पर हमला बोल दिया। उन्होंने हमें बुरी तरह से पीटा। उन्होंने मुझे चेतावनी भी दी कि वो मुझे जान से मार देंगे। हमारे दस से बारह कार्यकर्ता इस वारदात में घायल हो गए। तो दूसरी तरफ टीएमसी ने इस वारदात पर सफाई देते हुए कहा कि यह एक झूठा आरोप है क्योंकि हम कभी ऐसा काम करते ही नहीं। असल में बीजेपी कार्यकर्ताओं ने अभिषेक बनर्जी का पोस्टर फाड़ दिया। दिलीप घोष और कैलाश विजयवर्गीय हमेशा ही गलत बयान देते हैं। बीजेपी केवल झूठ बोलती है। लेकिन अगर इन वारदातों को देखा जाए तो टीएमसी अपनी इन हरकतों से पूरी कोशिश कर रही है कि किसी भी तरह से बीजेपी को बंगाल से खदेड़ भगाया जाए। इसकी वजह यह है कि पिछली बार के लोकसभा चुनाव में जिस तरह से बीजेपी ने हिटलर ममता की सरकार को तगड़ी टक्कर दी थी, इससे वजह से ममता की सरकार का अस्तित्व खतरे में पड़ गया था।
इसलिए ममता सरकार आए दिन बीजेपी पर हमला करती रहती है। लेकिन बीजेपी भी अपनी कमर कस के मैदान में उतरी है और अपनी पूरी कोशिश कर रही है कि अगले साल के चुनाव में भगवा झंडा ही बंगाल में लहराएगा। तो फिलहाल इस खबर में सिर्फ इतना ही। देश और दुनिया की ऐसी ताजा तमाम खबरों से जुड़े रहने के लिए देखते रहिए VK News. धन्यवाद।